Everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे IOCL की तरफ से वैकेंसी इनवाइट किया गया है Apprenticeship के रिगार्डिंग। और ये जो वैकेंसी निकाला गया है आपका IOCL के जो पाइपलाइंस डिवीजन होता है, आपको पता होगा कि IOCL में यहाँ पे रिफाइनरी, पाइपलाइन डिवीजन्स और साथ में मार्केटिंग डिवीजन होता है। तो ये अलग अलग समय पर इसकी वैकेंसी निकल के आती रहती है। तो पाइपलाइन डिवीजन की तरफ से अप्रेंटिस निकाला गया है। काफ़ी अच्छा यह डिवीजन होता है जहाँ पे आपको काफ़ी सारी चीज़ आपको सीखने को मिलेगा। और इसके पहले भी मैंने IOCL के रिगार्डिंग काफ़ी सारे मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि IOCL से अप्रेंटिस करने के बाद आपको क्या लाभ है, ठीक है ना। उसके रिगार्डिंग और भी जो मेडिकल सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट हो गया या फिर आपका यहाँ पे ज्वाइनिंग के लिए हो गया, तो ये सारी सारी चीज़ें मैंने इसके पहले भी जो वैकेंसी आती थी IOCL के रिगार्डिंग मैंने कवर किया हुआ है। तो कोई भी अगर जानकारी लेना होगा हमारे चैनल पर जाकर प्ले लिस्ट को आप चेकआउट कर लीजिएगा। आइए सबसे पहले इस नोटिफिकेशन को हम देख लेते हैं। तो ये नोटिफिकेशन जो जारी हुआ है IOCL की तरफ से जारी हुआ है, बारह एक दो हज़ार चौबीस को ये नोटिफिकेशन आया था। और इसके लिए जो ऑनलाइन आवेदन है ये आपका यहाँ पे स्टार्ट हो रहा है, बारह तारीख से ही स्टार्ट हो गया और एक फरवरी तक आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं, ठीक है। बात करें ये जो वैकेंसी रहेगी Apprenticeship के लिए निकाला गया है। Apprenticeship मतलब कि इसमें आपको वन ईयर के के लिए आपको ट्रेनिंग के लिए आपको रखा जाएगा और ये आपको एक साल के लिए ट्रेनिंग होता है अप्रेंटिस, ठीक है। बाकी बात करें कि इसमें कौन कौन से लोकेशंस के लिए वैकेंसी और कितनी सीट्स है, तो आपको जो भी स्टेट्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, उसके सामने आपको इसका पूरा यहाँ पे आपको सीट दिख जाएगा। साथ में जो भी आपका ब्रांचेज है वो वो यहाँ पे दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप दिया गया है। तो एक बार जो भी स्टेट्स के लिए अप्लाई करना चाहें पर्टिकुलर किसी स्टेट के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये मैं एक एक करके बात नहीं करूँगा, ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, वहाँ पर आप जाके ऐसे आप ज्वाइन करके इसे डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब ये डायरेक्टली हम देख लेते हैं इसके क्वालिफिकेशन के बारे में कि क्या क्वालिफिकेशन यहाँ पे रखा गया है। तो यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, जो इसमें अप्रेंटिस निकाला गया है इसमें दो तरह के अप्रेंटिस है। एक तो आपका टेक्नीशियन अप्रेंटिस निकाला गया है और दूसरा आपका ट्रेड अप्रेंटिस निकाला गया है। जो टेक्नीशियन अप्रेंटिस होगा इसमें जो भी हमारे डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स हैं किए हैं डिप्लोमा, इन्होंने तीन साल का डिप्लोमा किया हुआ है, वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अगर आपने आईटीआई के बाद अगर आपने डिप्लोमा किया है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि लेटर एंट्री के थ्रू अगर आपने डिप्लोमा किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांच आप देख लीजिए, ब्रांच मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में अगर आपने यहाँ पे टेली कम्युनिकेशन एंड इंस्ट्रूमेंटेशन वाले में अगर अप्लाई करेंगे टी एन आई वाले में, तो इसमें जो ये ब्रांचेज है इलेक्ट्रॉनिक्स के जो सब ब्रांचेज, अगर आपने इन किसी ब्रांचेज में अपना डिप्लोमा कंप्लीट किया है electronics and communication, electronics and telecommunication, तो यहाँ पे आप देख लीजिएगा, अगर आपने इन किसी ब्रांच में अपना इलेक्ट्रॉनिक्स से डिप्लोमा किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई आप कर सकते हैं। साथ में मैंने बताया आपको ट्रेड अप्रेंटिस के लिए जो वैकेंसी निकाला गया है, तो जो ट्रेड अप्रेंटिस में जो आपके लिए वैकेंसी यहाँ पे इन्वाइट किया गया है उसमें आप यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि उसमें आपको यहाँ पे असिस्टेंट ह्यूमन रिसोर्स के लिए वैकेंसी निकाला गया है, जिसमें अगर आपने फुल टाइम बैचलर्स डिग्री किया हुआ है, यानी कि ग्रेजुएशन अगर आप पास हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ में जो उसके बाद जो वैकेंसी है वो आपका ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट की है। तो अकाउंटेंट में जो आपको मांगा गया है इसमें बैचलर्स डिग्री मांगा गया है, लेकिन ये आपका कॉमर्स में होना चाहिए, यानी कि बीकॉम अगर आपने किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद डाटा एंट्री ऑपरेटर में जो फ्रेशर अप्रेंटिस के लिए निकाला गया, इसमें अगर आप ट्वेल्थ पास है तो आप इसमें अप्लाई आप कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो आपका यहाँ पे एक निकाला गया है डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर, जो स्किल सर्टिफिकेट होल्डर है उनके लिए वैकेंसी निकाला गया है, तो ट्वेल्थ पास वाले अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि बिलो ग्रेजुएट जो है वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और आपका एडिशनली जो सर्टिफिकेट मांगा गया है तो यहाँ पे आपको दिया गया है। तो अगर आपने आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो ये आपका क्वालिफिकेशन है, तो यही इसी क्वालिफिकेशन के लिए अप्रेंटिस यहाँ पे आपके लिए निकाला गया है। एज क्राइटेरिया आप देख लीजिए, तो एज लिमिट जो दिया गया है वो आपका अठारह से चौबीस साल तक के ही कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप चौबीस साल से ऊपर हो चुके हैं तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। बस एक कंडीशन में अप्लाई कर सकते हैं कि अगर आप इन किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जो यहाँ पर रिलैक्सेशन आपको दिया गया है, जैसे आप यहाँ देख लीजिए, अगर आप एस सी एस टी है तो आपको पाँच साल का मिलेगा, ओ बी सी का है तो आपको तीन साल का मिलेगा। इसी तरह से अगर आप इन किसी अगर आप, आप कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप इसमें अप्लाई आप रिलैक्सेशन लेके अप्लाई आप कर सकते हैं। बाकी इसमें जो एज काउंट होगा वो आपको एज ऑन बारह एक दो हज़ार चौबीस को काउंट होने वाला है। कहने का मतलब ये है कि अगर आप बारह एक दो हज़ार चौबीस को अगर आप 24 साल से ऊपर हो चुके हैं तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो एज लिमिट आप ये आप यहाँ पे काउंट कर लीजिएगा इस अनुसार से, ठीक है। जो Apprenticeship की ड्यूरेशन रहेगी वो आपका एक साल के लिए रहने वाला है। जो भी आप तीनों जो ट्रेड के लिए निकाला गया है, तीनों जो वैकेंसी है, ये सभी के लिए आपको बारह महीने के आपका ट्रेनिंग पीरियड यहाँ पे रहने वाला है, इसमें आपको बता दिया गया है। ये जो ट्रेनिंग पीरियड रहेगा ये आपका Apprenticeship एक्ट नाइनटीन सिक्सटी वन के तहत ही आपको ट्रेनिंग कराया जाएगा, यानी कि इसमें जो भी आपको पर मंथ आपको स्टाइपेंड के रूप में कुछ अमाउंट पे किया जाएगा। स्टाइपेंड कितना मिलेगा इसमें क्लियरली कुछ मैंशन नहीं किया गया है, लेकिन मैं बता दूं कि आपको इसमें जो स्टाइपेंड मिलेगा, जैसे जो भी हमारे डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स है या जो ग्रेजुएट कैंडिडेट्स है, जो ट्वेल्थ वाले कैंडिडेट्स हैं, तो इक्वली स्टाइपेंड तो नहीं डिस्ट्रीब्यूट होता है, फिर भी आप मान सकते हैं कि टेन के ऊपर आपको स्टाइपेंड मिलेगा। बाकी अगर ट्वेल्थ पास है तो उसमें आपको एक से दो हज़ार का फ़र्क आपका हो सकता है, तो लगभग इसी के आसपास आपको स्टाइपेंड मिलता है। बाकी IOCL से अप्रेंटिस आप कर रहे हैं तो एक अच्छा पेशू है, यहाँ पे अप्रेंटिस करते हैं तो आगे आपके अगर वैकेंसी निकलती है तो इसमें आपको कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है, आपको कुछ इसमें बेनिफिट्स भी आपको मिल सकता है, ठीक है, ये चीज़ है, ठीक है। बाकी डायरेक्टली आपको इसमें ये नहीं है कि अप्रेंटिस करने के बाद आपको parmanent job आपको इसमें दे दिया जाएगा। ये केवल वन ईयर के लिए Apprenticeship आपको इसमें निकाला गया है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, आपको स्किल्स सीखना है तो आप इसमें बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। एग्जाम जो होने वाला है आपका, इसमें जो सिलेक्शन होगा वो आपको रिटन टेस्ट के आधार पर होने वाला है, यानी कि जो भी आप अप्लाई करेंगे उसके लिए आपको रिटन टेस्ट का यहाँ पे आयोजन कराया जाएगा। और ये जो टेस्ट होगा ये आपका ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न आपके रहेंगे, एमसीक्यू पेपर आपका रहने वाला है। टोटल सौ नंबर के प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे, कोई नेगेटिव मार्किंग आपका इसमें नहीं रहने वाला है, तो नो नेगेटिव मार्किंग है। साथ में आप सिलेबस आप देख लीजिए, जो यहाँ पर टेक्नीशियन अप्रेंटिस यानी कि जो डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स हैं उनके लिए सौ नंबर का पेपर तो रहेगा ही, साथ में इसमें आपको डिसिप्लिन जो होगा आपका, यानी कि जिस भी ब्रांच से आपने अपना डिप्लोमा कंप्लीट किया होगा उससे आपके 75 क्वेश्चंस रहेंगे और 25 जो प्रश्न रहेंगे वो आपका यहाँ पे नॉन टेक्निकल बोल सकते हैं, यानी कि आपका रीजनिंग, जनरल नॉलेज, आपका जनरल एप्टीट्यूड, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, इससे प्रश्न आपके रह सकते हैं। सेम उसी तरह से आप यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस और जो भी आपका असिस्टेंट और जो भी ये डाटा एंट्री ऑपरेटर है, ये आपका इसी तरह से सिलेबस आपका यहाँ पे रहने वाला है। सौ नंबर का पेपर आपका यहाँ पे होने वाला है। तो ये सब चीज़ें इसमें बताया गया है। बाकी इसमें अगर आप चाहें पढ़ने के लिए तो पढ़ सकते हैं। ये सब कुछ सर्टिफिकेट वगैरह के बारे में बताया गया है, जनरल कंडीशन के बारे में बताया गया है। इसमें एक और इंपॉर्टेंट बात बताया गया है कि अगर आपने इसमें अगर आप अप्रेंटिस कर रहे हैं तो देखिए कोई एम्प्लॉयमेंट के लिए आप क्लेम नहीं कर सकते हैं। तो ये केवल बारह महीने का ही आपको ट्रेनिंग पीरियड आपका यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो यही था जो कि आपको बताना था। इसके अलावा और कुछ इंपॉर्टेंट इसमें जो भी इंपॉर्टेंट था मैंने आपको बता ही दिया। और बाकी मैं बता दूं कि इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आपका यहाँ पे शुरू हो चुका है, आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। उसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात आप जान लीजिए कि आप अगर ऑनलाइन आवेदन आप करेंगे तो before applying above the apprentice position candidate have to first register themselves in the online portal following, ठीक है। यानी कि कहने का मतलब यह है कि अगर आप अप्रेंटिस कर रहे हैं, करना करने के लिए चाह रहे हैं, तो आपको सबसे पहले इन पोर्टल पर जाकर अपना Registration जो है कंप्लीट कराना होगा। यानी कि अगर आप टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो एम एच आर डी का नेट्स जो आपका पोर्टल रहता है वहाँ पे जाकर Registration करना होगा। ये जो लिंक है, ये लिंक आप जैसे ही जो आपका विज्ञापन पे आप क्लिक करके यहाँ पे जाकर अपना Registration करा सकते हैं। कैसे Registration करना है, मैंने इसके लिए प्रॉपर डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दिया है हमारे चैनल पे। नेट्स अप्रेंटिस के लिए कैसे आपको Registration करना है, आप जाके सर्च भी करेंगे तो सबसे पहला वीडियो हमारा ही आएगा, या फिर हमारे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट कर सकते हैं, प्लेलिस्ट आप चेकआउट कर सकते हैं, कहीं ना कहीं वीडियो आपको मिल जाएगा। बाकी जो ट्रेड अप्रेंटिस है, ट्रेड अप्रेंटिस के लिए कहाँ पर Registration करना है ध्यान दीजिएगा, उनके लिए केवल आपको यहाँ पे उनके लिए apprenticeship India dot O R G पर यहाँ पे आपको Registration करना है। तो आपको इन पोर्टल पे आपको Registration आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और चूंकि हो सकता है आपको जब आप ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो वहाँ पे इसका नंबर भी यहाँ पे आपको मांगा जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि वहाँ पे आप एक इनरोलमेंट नंबर या अप्रेंटिस नंबर एक जनरेट हो जाएगा जो कि आप ऑनलाइन अब आवेदन करेंगे ना तो वहाँ पर आपको मांगेगा, ठीक है। चूँकि ये जो भी अप्रेंटिस होता है ये आपका एक भारत सरकार का पोर्टल बनाया गया है जहाँ पे अप्रेंटिस करने के पहले आपको वहाँ पर इनरोलमेंट जो है ज़रूरी होता है, ठीक है। बाकी ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपका लिंक है, इसी लिंक पर आपको जाके यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन करना है, ठीक है। बाकी कोई क्वारीज होगा नीचे आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। बाकी यहाँ पे देख लीजिए कौन कौन से यहाँ पे स्टेट्स में यहाँ पे लोकेशन वगैरह दिया गया है, ये सब चीज़ है कि अगर आपसे मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल का, टी एन आई का कहाँ कहाँ सीट्स है, कहाँ कहाँ नहीं है, तो आप देख लीजिएगा। जिस भी स्टेट से अप्लाई करना चाहेंगे एक बार पहले उस वैकेंसी डिटेल्स को आप देख लीजिएगा कि उसमें कितनी वैकेंसी है और यहाँ पे किस तरह से आपको यहाँ पे निकाला गया है, ठीक है। कोई क्वारीज होगा नीचे कमेंट सेक्शन में आप जाकर जरूर पूछ लीजिएगा, मैं उसमें आपको रिप्लाई दूंगा। साथ में चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे जो भी अपडेट होगा IOCL के रिगार्डिंग आपको इस चैनल पर सबसे पहले मैं अपडेट करूँगा। तो मिलते हैं फिर अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Thanks for watching.